Hello friends, welcome to channel Investing Bar. तो आज मैं पांच बेहतरीन स्विंग सेटअप आपके साथ शेयर करने वाला हूं जो आप मंडे को ट्रेड कर सकते हैं 9 तारीख को। सभी पांचों stocks में बहुत बढ़िया वॉल्यूम का सपोर्ट है। तो आइए चलिए चलते हैं अपने टेक्निकल टर्मिनल पे और देखते हैं कि stocks में क्या हो रहा है। तो पहला जो सेटअप है हमारा ये है, पहला स्विंग सेटअप। तो टेक्निकल्नालिसिस मैंने पांचों stocks का करके रखा है और जो फिफ्थ स्टॉक है वो मैं Instagram की रील में अपलोड करूंगा, मैं यहाँ पे नहीं बताऊंगा पांचवा स्टॉक कौन सा है। यहाँ पे चार स्टॉक डिस्कस करेंगे, फिफ्थ स्टॉक इंस्टा पे आपको देखना पड़ेगा, कल दोपहर में 12 बजे ही आ जाएगा। इसके साथ ये वीडियो जो है कल दोपहर 12 बजे को आएगी। तो ये मैं रिकॉर्ड आज कर रहा हूँ 7 तारीख को, अपलोड हो जाएगी कल 8 तारीख को, 9 तारीख को ट्रेड करने के लिए। आप अपना स्क्रीन पे इसे इसके टर्म अपने टर्मिनल पे इसे प्रॉपर लेवल्स बना के रख सकते हैं और ट्रेड कर सकते हैं एसएल और टारगेट्स को। तो पहला सेटअप जो है हमारा ये है। स्टॉक का नाम मैं भी बताऊंगा कौन सा स्टॉक है ये। इसमें कप एंड हैंडल टाइप का पैटर्न भी बन रहा है और वीसीपी करेक्टरिस्टिक्स भी दिखाई दे रही है चार्ट के ऊपर और बहुत बढ़िया वॉल्यूम में बाइंग हुई है। इस चार्ट ने, इस स्टॉक ने बहुत अच्छा मूव दिखाया था लास्ट कपल ऑफ मंथ्स पहले, फिर उसके बाद ड्राई हो गया था, फिर वापस वॉल्यूम के साथ मूव्स दिखाया। इस सेक्टर के stocks चल रहे हैं बट ये स्टॉक अभी चल नहीं रहा है, बट इसका सेटअप कुछ ऐसा बन रहा है कि अब ये स्टॉक चलेगा और बहुत अच्छा मूव देगा। और हमारा पहला टारगेट 600 का है और दूसरा टारगेट 700 का है और ये दोनों टारगेट्स को अचीव करेगा और हमें 10, 15, 20% आराम से बना के दे देगा। तो ये स्टॉक है फिनोलेक्स केबल्स, cable sector का स्टॉक है। एक स्टॉक मैंने cable sector का कल भी डिस्कस करा था, कॉर्ड्स केबल, उस पर वीडियो बनाई है, बहुत बढ़िया technofunda एनालिसिस करके दिया था उस वीडियो के अंदर मैंने कॉर्ड्स केबल पे। सारे इलेक्ट्रिकल और इलेक्ट्रॉनिक्स इक्विपमेंट वाले जो stocks हैं ये बहुत बढ़िया परफॉर्म कर रहे हैं और आने वाले वीक में बहुत Bullish लग रहे हैं, ये stocks अच्छा परफॉर्म करेंगे। तो कॉर्ड्स केबल ऑलरेडी मैं शेयर कर चुका हूँ। और ये जो स्टॉक है फिनोलेक्स केबल्स, तो इसमें आप देखिए क्या हो रहा है। ये एक पूरा पैटर्न था, राउंडिंग बॉटम टाइप का इसका पैटर्न था, ये इसने यहाँ पे फुलफिल करा, फिर उसके बाद एक छोटा पैटर्न बनाया तो रेंज हमारी छोटी हो गई, पहले रेंज बड़ी थी फिर रेंज छोटी हो गई, और अब मुझे ऐसा लग रहा है कि ये रेंज और छोटी हो जाएगी और यहीं से घूम जाएगी, जो कि घूम भी गया है। तो आप 490 को वीकली क्लोजिंग बेसिस पे एसएल कंसिडर करके 548 इसका करंट प्राइस है, 542, 43 इसका करंट प्राइस है, और आप इसे इसी रेंज में कहीं पे बाय कर सकते हैं। स्मॉल क्वांटिटी में बाय करें, ऊपर जाता है तो क्वांटिटी को ऐड करें। स्टेज 2 करेक्टरिस्टिक्स इसके अंदर ये है स्टॉक के अंदर 30 मूविंग एवरेज के ऊपर है और बहुत सारी मल्टीपल बाइंग इस चार्ट पे दिखाई दे रही है। पहले ये बाइंग हुई, फिर ये बाइंग, फिर ये छोटी छोटी और बाइंग, फिर और चंक्स में बाइंग हुई। तो promoters, F I Is, D I Is जो है इसमें स्टॉक में बाइंग कर रहे हैं और एक बहुत अच्छी रैली की तैयारी स्टॉक के अंदर हो रही है। तो आप इसे मिड टर्म के लिए भी होल्ड कर सकते हैं अगर ये अपने एसएल को सस्टेन करता है तो।
दूसरा स्टॉक है हमारे पास ये सूर्या रोशनी। इसका ये वीकली चार्ट है और वीकली चार्ट पे कितनी बढ़िया मैसिव वॉल्यूम का सपोर्ट हमें दिखाई दे रहा है। एक कंप्लीट डाउन ट्रेंड था, उस कंप्लीट डाउन ट्रेंड के बाद एक अप ट्रेंड की शुरुआत है और एक असेंडिंग ट्रायंगल टाइप का सा पैटर्न है। पहले ये सपोर्ट था, फिर ये सपोर्ट है, अब फिर ये सपोर्ट हुआ, तो एक रेंज जो है छोटी होती जा रही है और सपोर्ट जो रेजिस्टेंस है इसका वो फिक्स है। और इसका ब्रेकआउट हमें जल्दी देखने को मिलेगा। ऑलरेडी इसका ब्रेकआउट हो चुका है, जहाँ तक मुझे लगता है इसका ब्रेकआउट आने वाले दो तीन दिन अगले हफ्ते में हो जाएगा। और हमारे जो टारगेट्स हैं वो रहेंगे 610 का पहला टारगेट रहेगा और 670 का हमारा दूसरा टारगेट रहेगा। करंट प्राइस जो है इसका 551 है, तो इस रेंज में इसे बाय करने की कोशिश करें। छोटा स्टॉप लॉस है 508, 510 का स्टॉप लॉस लगाएं और करंट मार्केट प्राइस पे इसे बाय करें और 610, 670 के लिए होल्ड करें। Surya Roshni higher high higher low का स्ट्रक्चर है, इंक्रीज अर्निंग्स इसकी इंक्रीज कर रहे हैं, प्रॉफिट इसकी इंक्रीज कर रहे हैं, बट प्राइस सेम जगह पे खड़ा है। वीसीपी की करेक्टरिस्टिक्स हैं, रेंज छोटी हो रही है, वॉल्यूम का सपोर्ट है और रिलेटिव स्ट्रेंथ भी स्टॉक की पॉजिटिव है। तो दूसरा स्टॉक हमारा ये हो गया सूर्या रोशनी। चलिए तीसरी स्टॉक की तरफ चलते हैं। तीसरा स्टॉक है हमारा नेलकास्ट। ये स्टॉक मैं Twitter पे कई बार शेयर कर चुका हूँ ऑलरेडी और इस पे अपडेट्स भी डाले हुए हैं। यहाँ पे मैंने बाय करा था और मैंने ये मूव कैप्चर करा था 103 से लेके वन जीरो टेन टू एटीन वाला मूव मैंने यहाँ कैप्चर करा था और मैं 112, 113 के आसपास निकल गया था <clears throat> 10% इसमें लेके। तो वापस इस स्टॉक का बहुत अच्छा सेटअप बन रहा है। ये देखो आपकी कंटिन्यूस राइजिंग वॉल्यूम पे चार्ट जो है अब का प्राइस जो है वो ऊपर गया था, फिर उसके बाद यहाँ अपने रेजिस्टेंस पे आके इसने हॉल्ट लिया और लो वॉल्यूम्स पे ये जो प्राइस है स्टॉक का वो नीचे आया। वापस जब ऊपर जाने का नंबर आया तो वापस राइजिंग वॉल्यूम्स पे चार्ट जो है ऊपर जा रहा है और यहाँ पे आके इसने ब्रेकआउट इस रेजिस्टेंस का दे दिया मैसिव वॉल्यूम के साथ और रीटेस्ट करके वीकेंड्स को बाहर निकाल दिया दिसंबर का जो लास्ट वीक था उसमें। फिर उसके बाद वापस बहुत बढ़िया वॉल्यूम के साथ इसने बाउंस बैक करा अपने रीटेस्ट जोन से और इस टाइम 113.14 पे 113 पॉइंट एक सौ एक सौ तेरह, एक सौ चौदह पे ट्रेड कर रहा है। और मैं सजेस्ट करूंगा जैसे ही अपना 120 क्रॉस करता है आप 120 पे इसे बाय कर सकते हैं उस दिन की कैंडल के लो का स्टॉप लॉस लगा के जब ये क्रॉस करेगा, और इसे होल्ड करते, होल्ड कर सकते हैं ट्रेलिंग स्टॉप लॉस के साथ। बहुत बढ़िया चार्ट स्ट्रक्चर है, बहुत लंबा चार पाँच साल का 2017 से लेके 2022 में चार पाँच साल का ट्रेंड लाइन का जो रेजिस्टेंस था उसका ब्रेकआउट हुआ है मैसिव वॉल्यूम के साथ। बहुत Bullish चार्ट स्ट्रक्चर है, हायर हाई हायर लो का स्ट्रक्चर इसमें भी है। ऑटो सेक्टर की टेल विंड्स सपोर्ट करेंगी इस स्टॉक को और वॉल्यूम्स विजिबल है। पाँच साल के ब्रेकआउट, पाँच साल की ट्रेंड लाइन का इसने ब्रेकआउट दिया है और हाई रिलेटिव स्ट्रेंथ है स्टॉक की मार्केट के हिसाब से और गिरती हुई मार्केट में स्टॉक स्ट्रॉन्ग परफॉर्म कर रहा है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है जो मुझे अच्छा लग रहा है इस चार्ट के लिए। और इसके फंडामेंटल्स भी राइज कर रहे हैं, बहुत बढ़िया, अर्निंग्स भी इंक्रीज हो रही हैं, प्रॉफिट्स भी इंक्रीज हो रहे हैं और मार्जिन भी बढ़ रहे हैं। तो लास्ट स्टॉक जो है हमारा वो है थेमिस मेडिकेयर। ऑल्दो फार्मा ज़्यादा कुछ अच्छा नहीं कर रहा, बट ये रिसेंटली इसमें बहुत बढ़िया वॉल्यूम्स इनिशियली अभी दिखाई दिए हैं स्टॉक के अंदर। और उसके बाद वीकली चार्ट पे अगर देखें, पहले देखते हैं कि इसने last last to last year 2021 में इस अपने मंथली रेजिस्टेंस का या वीकली रेजिस्टेंस का जहाँ पे होल्ड कर रहा था इसका ब्रेकआउट दिया। फिर उसके बाद चार हफ्ते एक महीना कंसोलिडेट करा लो वॉल्यूम्स पे और वापस एक बहुत बड़ी रैली दिखाई। और इस पूरे मूव के बाद जो ये मूव आया था लगभग 307 परसेंट का मूव, 300 परसेंट के मूव के बाद इसने ये इतनी बड़ी कंसोलिडेशन करी ऑलमोस्ट 16 अगस्त 2021 वाले हफ्ते से लेके 5 दिसंबर 2022 तक डेढ़ साल की कंसोलिडेशन करी, बिल्कुल लो वॉल्यूम्स पे, वॉल्यूम्स बिल्कुल जीरो है चार्ट पे। इस वॉल्यूम के बाद तो बहुत पॉजिटिव साइन है और वापस इंक्रीजिंग वॉल्यूम्स पे, मैसिव वॉल्यूम सपोर्ट, इस इंक्रीजिंग वॉल्यूम पे चार्ट ने ब्रेकआउट दिया है इस अपने रेजिस्टेंस जोन का और यहीं पे कंसोलिडेशन कर रहा है पिछले तीन चार हफ्तों से और एक इनसाइडर बार टाइप का सा पैटर्न बनाया है। तो इसे आप ट्रेड कर सकते हैं 1422 के ऊपर अगर स्टॉक जाता है, या फिर आप करंट मार्केट प्राइस पे भी इसे बाय कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे बाय करना बहुत लो रिस्क एंट्री होगी, एक चीट एंट्री आप स्मॉल क्वांटिटी में बना सकते हैं। और 1202 का इसका एसएल रखें, बारह सौ रुपये का एसएल रखें, बारह सौ छियासी, one hundred, one thousand two hundred eighty six eighty seven पे ट्रेड कर रहा है। और आप 1600 का long term target, mid term target रख सकते हैं। और अगर आप यहीं पे लेते हैं तो 1400 पे आप पार्शियल क्वांटिटी भी बुक कर सकते हैं ट्रेलिंग स्टॉप लॉस के साथ। तो ये चार स्टॉक हैं जो मुझे आपके साथ शेयर करने थे। पांचवा स्टॉक मैं Instagram पे अपलोड करूंगा। वीडियो को लाइक ज़रूर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना ऐसे बेहतरीन स्विंग स्टॉक्स के लिए, और सपोर्ट करना, फ्रेंड्स को शेयर करो जो आपके एक्चुअल ट्रेडर फ्रेंड्स हैं, अपने फैमिली को शेयर करो, कमेंट करो जिस स्टॉक का आपको एनालिसिस चाहिए उसे कमेंट सेक्शन में कमेंट करो। और जो मेरी पुरानी वीडियोस हैं, बहुत अच्छी वीडियोस हैं, अच्छे स्टॉक्स हैं, उन्हें मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक छोड़ूंगा उन सब वीडियोस का, आप डिस्क्रिप्शन में जाके आप वीडियोस को देख सकते हैं, कॉर्ड्स केबल वाली वीडियो को देख सकते हैं और आपको सजेशन में भी आ जाएगा। तो इन चार स्टॉक्स को आप मंडे को ट्रेड करें कन्विक्शन के साथ, बहुत बढ़िया स्टॉक्स हैं, बहुत Bullish स्ट्रेंथ है स्टॉक के अंदर, आप फुल ऑन कन्विक्शन के साथ इन्हें ट्रेड कर सकते हैं और पैसा कमा सकते हैं। Thank you guys.